नमस्कार आप देखरें पीडेस न्यूज मैं हूँ पीसी सेमी वाड नमर साथ बड़ी डानी थोई का मामला है ये जानकारी के लिए आपको बता दूँ कि बड़ी डानी में वाड नमर साथ में ये रस्ता पिछले दस दिन से इसी हाल में पड़ा हुआ है जिसके उपर अभी तक कोई भी पाइपलाइन नहीं दबी अगर पाइपलाइन नहीं दबानी थी तो दस दिन पहले इस रास्ते को खोदने का मतलब क्या था उसका फाइदा क्या था ये जानना है यहां के सरपन से और जिस ठेकदार ने ये काम ले रखा है उससे सवाल ये बनता है कि 26 सितनमबर को ये रास्ता खोदा गया था और आज 6 अक्टुमबर है अभी तक इसमें कोई पर्टिक्रिया नहीं की गई इसके उपर कोई काम नहीं हुआ तो इतने दिन पहले खोदने से फाइदा क्या है बड़ी रहानी के अंदर जितने भी रास्ते खुदे हैं उनको इसी तरह से बंद किया गया है कोई रास्ता पाँ दिन से बंद हुआ है किसी तरह का कोई काम नहीं हुआ है तो सवाल ये बंद रहा है कि अगर इस पर काम नहीं करना था तो इसे इतने दिन पहले खोद कर छोड़ने का फाइदा क्या हुआ रस्ते के दोनों तरफ घर बने हुए हैं जिनके अंदर छोटी छोटी गाड़िया हैं जो रस्ते में नहीं निकल पा रहे हैं नीचे से छू जाती हैं जिसके कारण से उनका काम धंदा चोपट हो रहा है यहां पर कमी साप साप दिख रही है कारे से लिकी सरपंच की और ठेकादार की बिलकुल भी धान नहीं दे रहे हैं कि इस रस्ते को खोद कर छोड़ने से जो जनता है उसको कितनी ऐसुईदा हो रही है बड़ी धानी में कई रास्ते आज भी ऐसे हैं जिनको पूरी तरह से कंप्लिट बंद नहीं किया गया है क्या ये काम इस तरह का किया जा रहा है जो वाजिब है या नहीं ये तो आप खुद कमेंट करके बताएगा तो इस रिपोर्ट में इतना ही आप देख रहे हो PDS News मैं हूँ PC सेनी जिसने दिखाया आपको वाज नमबर साथ का ये हाद धन्यवाद